मोदी जी तक आवाद जानी चाहिए कि हर्याना में फीर से दस की दस सिट्ये पर कमल खिलने वाला है मेरे साथ दोनों हाथ उठाओ, सभी लोग पिज़े तक उठाए दोनों हाथ विजाए के संकल्प की मुट्टी भीजिए और प्रचन वाद से बोलिए बारत मता की बारत मता की मांच उपर उपस्तित बोलो जय स्री राम मांच पर उपस्तित हर्याना के सन्मान्य मुख्यमंत्री श्रीमान मनोवलाल खट्टर जी हमारे प्रदेश भारतिय जन्ता पार्टी के द्यक्स और मेरे मित्र श्रीमान दन्कर जी हमारे ग्रू मंत्री श्रीमान अनिल वीज जी श्री गजेंद्र सेखावत जी त्रिपूरा के पूर्व मुख्यमंत्री और हर्याना के प्रभारी बाई वीपलव देव जी श्रीकवरपाल गुर्जर जी रंजी सिंग चोटाला जी ओम प्रकाश श्री सुभास बराला जी मेरे साथ दिल्ली से आये हैं सिर्षा जी खड़े हो जाईए मजिंदर सिंग सिर्षा जी जो यहां के हैं डिल्ली भाजपा के बड़े नेचाए ताली बड़ा हो सिर्षा के लिए सभी लोग और आज मंच पर बेटे हुए मंत्री गण, विदाय गण, सांसद गण हमारी बेहन जो यहां से लोग प्रिय सांसद है और आज सुनिता बेहन के साथ बेठे हुए सारे सांसद महोद है और आज की सभा में यहां पर उपस्तित प्यारे भाईों, बेहनों, माताओं और मेरे जिगर के टुकडे जैसे युवा मित्रों आप सभी को नमस्कार सबसे पहले हर्याना की पवित्र भूमी जहां घीता की रचना करने के लिए स्री कुष्णा ने जिस भूमी को तय किया, वो हर्याना की भूमी को प्रणाम करकर मेरी बात की सुरुवात करना चाहता हूं मैं अभी अभी गुरुद्वारा चिला साब में मत्था टेक कराया जहां स्वेयम प्रथम गुरु नानक देवजी माराज 40 दिन तक रहे और दसम पिता ने भी जहां जब पंजाब छोड़ा तो यही पर निवास किया यह पवित्र गुरुद्वारा और इस भूमी को मैं प्र मैं जब भी आता हूँ हरियाना तब हमेशा इस बात को याद करता हूँ कि जब जब भी देश पर संकट आया तो यह पंजाब हरियाना की भूमी ने चटान बनकर देश के दुस्मनों के सिने चल्ली कर दिये अपना रक्त बहा कर मा भारती को हमेशा के लिए सुलक्सीत रख मैं वो हरियाना की विरांगना माताओं को भी प्रणाम करता हूँ जिनोंने देश को एक नई अनेक बलिदानी बेटे दिये और हस्ते हस्ते अपने बेटे को भारत मा की सुरक्सा के लिए समर्पीत कर दिया मैं वो माताओं को भी प्रणाम करना चाहता हूँ यह रियाना खिलाडियों की भूमी है देश को अगर मैडल मिलता है तो हर तीसरा खिलाडी हरियाना से होता है यहाँ जब खेलों की सुरुआत हुई मैंने मनोहलाल जी को कहा मनोहलाल जी जड़ा दिल बढ़ा करकर यह धाक सारी योदना एजाहरी की है और हरियाना का किसान देश में कहीं भी अकाल पड़े धान नहों गेहूं नहों अनाज नहों तो वो अनाज जो जाता है मेरे पंजाब हरियाना से ही जाता है वो किसानों को भी मैं प्रणाम करकर मेरी बात की सुरुआत करना चाहता हूँ मित्रो आज जो कारेक्रम है विसाल जन सबा है मैं अभी गुर्दासपुर से आया आज सीर्शा हूँ देश बर में भारतिय जनता पार्टी के कारेकरताओं के दौरे लगे है नौ साल तक नरेंद्र मोदीज ने जो भारत की सेवा करने का प्रयास किया है और आपने विसेश कर हर्याना वालों ने दो दो बार सभी की सभी सीटे भारतिय जनता पार्टी में जोली में डाल कर मोदी जी को प्रधान मंत्री बनाया इसलिए मैं हर्याना की जनता का यहां से धन्यवाद करने आया हूँ नौ साल देश के इतियास में सुवन अक्सरो संकी थूने वाले नौ साल पहले का भारत याद करिये 12 लाग करोड के गपले गोटाले ब्रश्टाचार एक कॉंग्रेस पार्टी ने किया था यह नौ साल में हमारे विरोधी भी नरेंद्रम मोदी जी पर ब्रश्टाचार का कोई आरोप नहीं लगा सकते मोदी जी ने पारदरस तरीके से सरकार चलाई है नौ साल पहले आए दिन पाकिस्तान से आतंकवादी घुश कर हमारे जवानों के सर काट कर ले जाते थे कभी कभी तो पैरों से उसको अपमानेट करते थे मगर ए मनमोहन सरकार सोनिया सरकार उप नहीं करती थी दस साल साशन रहा देश की कानून और व्योस्ता और सुरक्सा दोनों चर्मर आ गई थी मोदी जी प्रधान मंत्री बने पाकिस्तान को आदत जो लग गई थी उसने फिर से प्रयास किया उरी पर हमला किया पुल्वामा में हमला किया मगर वो भूल गए कि इस बार मोनी बाबा मनमोहन की सरकार नहीं है नरेंद्र मोदी की सरकार हैं दस ही दिन के अंदर पाकिस्तान के घर में घुशकर सर्जीकल स्ट्राइक और एर्श्ट्राइक करकर अतंकवादियों के पढ़चर्णे उडाने का काम देश के प्रधान मंत्री के ओडर पर हमारे सेना के जवान होने हैं यह 9 साल में नरेंद्र मोदी जी ने देश को सुरक्षित किया है यह 9 साल में नरेंद्र मोदी जी ने देश के गवरव को आसमान तक उंचा उठाने का काम किया है इसकी राह देखती है गवरव भारत को दिलाने का काम हमारे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया है अभी अभी युक्रेन और रस्या के बीच में युद हुआ हमारे बच्चे वहां फसे थे हजारों बच्चे फसे थे उनके माबाप की जान तलवे पड़ लग गई थी हम सब चिंटी थी मोदी जी ने रस्या और युक्रेन के रास्ट्राध्यक्षों को फौन किया तीन दीन दोनों देशों ने युद बंद किया और हमारे सारे बच्चे सुरक्षीद बारत वापीस आ गए मिटे यह बताता है कि दुनिया में मोदी जी के सासन में भारत की पूछ आगे बढ़ी है यह नौ साल में मोदी जी ने देश के गरीबों को एक नई आसा देने का काम किया है हर गरीब को घर, हर गरीब के घर में गैस, हर गरीब के घर में नल से जल, हर गरीब के पांच लाग तक का अरोग्य का पूरी जिन्दा, हर गरीब को प्रती व्यक्ति प्रती माँ पांच किलो अनाज, और इसके साथ साथ गैस की सिलिंडर, और मैं आपको पुछना चाहता मजारों की संख्या में आप बेठे हैं मुझे बताईए भई कोवीड का दोनोटी का सबका लग गया है या नहीं लग गया है हाथ उपर करिये तो लग गया ना 25 पैसा भी देना पड़ा है कोवीड जैसी महामारी में पूरी दुनिया अस्चरे चकीत है भारत ने 130 करोड लोग को दोनो टीके लगाकर कोवीड से सुरक्सीत करने का काम देश के प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी जी ने किया है माताओ भाईयो बैनों कोवीड के वक्त भी ए पॉलिटिक्स नहीं छो राहूल बाबा ने कहा कि कोवीड का टीका तो मोधी टीका है मत लगाई हो मगर किसी ने नहीं सुनी उनकी सबने टीका लगाया अंट में वो भी एक दिन रात को अंधेरे में टीका लगा कर आ गए मित्रो जो कॉंग्रेस पार्टी ब्रश्टाचार कर रही थी जो देश को सुरक्सित नहीं रखवाई थी उसने कोवीड जैसी महामारी के समय भी राहूल बाबा एंड कंपनी ने पॉलिटिक्स करना नहीं छोगी मोदी जी के 9 साल भारत गवरव के 9 साल है मोदी जी के 9 साल गरीब कल्यान के 9 साल है और मोदी जी के 9 साल भारत के उतकर्श के 9 साल है मित्रो आज कोवीड के बाद पूरी दुनिया मंदी के चपेटे में है उस वक भारत के अंदर नरेंद्र मोदी जी की नितियों के कारण मंदी दस तक नहीं दे पाई है यह हमारे लिए बहुत बड़ी बात है मित्रो आज नरेंद्र मोदी जी के नेत्रुतों में भारत आगे बड़ा है मोबाईल का सबसे बड़ा दूसरा उत्पादक बना ओटो मोबाईल का तीसरे नंबर का उत्पादक बना और स्टील का सबसे बड़ा उत्पादक बना है अभी-अभी मोदी जी G7 की बैठक में गए, कोई प्रदान मंत्री उनके ओटोग्राप मागता था, कोई राश्टरा ध्यक्षिन से अपॉन्मेंट मागता था और आफरीका गए, तो किसी-किसी ने तो पेर छुकर आसिरवाद भी दिये मित्रो ये जो सन्मान, ये सन्मान नरेंद्र मोदी जी को मिला है, वो नरेंद्र मोदी जी का सन्मान नहीं है, ये भारतिय जन्ता पार्टी का सन्मान नहीं, ये सन्मान जो नरेंद्र मोदी जी को मिल रहा है, विदोस्वों में मोदी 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 के नारे लग रह करोर की जंता के सनमान के नारे मोदीजी ने दुनिया में भारत को आगे बढ़ा है किसानों के कल्यान की बात हुडा साब करते हैं हुडा साब को मैं चैलेंग देने आये हूं सिर्शा की भूमी पर हुडा साब दस साल आपकी सरकार चली कितना धान कितना गेहु खरीदा सिर्वाभ आजाओ अप सबसे ज्यादा धन सबसे ज्यादा गेहु अगर किसी ने खरीदा है सबसे ज्यादा दाम से करीदा है तो नरेंद्र मोदी जिने खरीदा है मित्रो नरेंद्र मोधी जिने करे हैं 2023 में 206 लाक मेंट्रीक टन गेहु खरीदा और धान 385 लाक मेंट्रीक टन करा सिर्फ इस वर्स में ही 47 00 करोड रुपय का गेहु खरीदने का काम हुआ है और अब चैक भी आपके एकाउंट में सीधा ही जम्हा हो जाता है बैया बीच में कोई बिचोलिया नहीं आता है हुडा साब आपकी सरकार अनेक साल रही कभी 6,000 रूपया किसान को सिधा नहीं बेजा हमारे मनोहरलाल जी ने बावांतर योदना लाही आप कई साल मुख्यमंत्री बने बावांतर योदना नहीं लाए किसानों को क्रॉप विरतन के लिए भी आपने कभी कोई काम नहीं किया मित्रों यहूडा सरकार जो थी यह 3D सरकार थी 3D का मतलब है एक डी दरबारी अपने दरबारियों की सरकार थी दूस्रा डी दामाद की सरकार थी कौंसा दामाद समझ रहे हो ना अरे समझ रहे हो या नहीं समझ रहे हो दिल्ली के दामाद की बात कराऊं समझ रहे हो ना एक दरबारी एक टाबाद और तीसरे डीलरों की सरकार थी मनोहलाल जी ने तीनोडी को समाप्त कर दिया है मित्रो मनोहलाल खटर एक प्रकार से पहले पूरे हर्याना के मुख्यमंत्री थे पहले मुख्यमंत्री जो होता था वो सिर्फ रोहतक का होता था रोहतक के अलावे किसी की चिंता नहीं करता था भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार बनने के बाद मोदी जी की सारी योधनाओं को मनोहलाल जी ने जमिन पर पहुँचाया और पूरे हरियाने का विकास करने का काम हमने किया है और हर वर का हमने विकास किया है हरियाना का धाकर जवान धाकर किसान और धाकर खिलाडी ये तीनों देश की सान है मित्रो और हरियाना देश का सबसे बड़ा बासमती चावल निर्यात करने वाला राज्य ये नौ साल में बना देश का सबसे पहला कैरोसिन मुक्त राज्य बना देश का सबसे पहला पड़ी लिखी पंचाएतों वाले राज्य बना देश का सबसे पहला ODS प्लस राज्य बना और हरियाना की विकास दर 2015 से 22 तक 6 प्रतिसत से ज्यादा रही है मित्रो एडबल एंजिन की जो सरकार है उपर मोदी जी और नीचे मनहर जी उन्होंने हरियाना के विकास में कुछ नहीं छूड़ा 2019 से अब तक 5.22 बिलियन डॉलर का फॉरेन का निवेस मिला है 400 फॉर्चुन कंपनियों के कार्यालय गुरू ग्राम हरियाना में है और देश में दो गाड़ी बनती है मेरी बाद ध्यान से सुनना सिर्षावलो देश में दो गाड़ी बनती है तो इसमें से एक गाड़ी मेरे हरियाना से बनकर देश में जाती है पचास प्रतिसत गाड़ियां हरियाना से बनती है आज मैं जब यहां आया हूँ तब चोधरी देविलाल जो क्यों भी जरूर याद करना चाहता हूँ देविलाल जी ने हरियाना के किसानों के लिए धेर सारे सपने देखे थे और किसी ने तो पूरे नहीं किये हमारे नरेंद्र मोदी जी ने इसको पूरा करने करो हरियाना नसे का सिकार बन रहा है मैं आप सभी को कहना चाहता हूँ देश का प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी जी इस बात से बहुत चिंतित है और उन्होंने भारत सरकार के गुरू मंत्राले के सामने एक लक्स रखा है कि कुछ ही समय में भारत नसा मुक्त होना चाहिए और यह अभ्यान हरियाना में चालू हो गया है मित्रो सिर्षा में भी ये नो साल में बहुत कुछ हुआ है 1513 करोड उपे का किसानों को विमा का क्लेम दिया है हमने राष्टपती द्रवपदी मुरुदू ने 22 एकड़ भुमी पर 1000 करोड के साथ मेडिकल कॉनेज की आधारसिया रखी सिर्षा फतेयाबाद मार का निर्मान चल रहा है कई नए फूल बन रहे हैं सिर्षा के तेजा खेडा आसा खेडा और चोटाला की जमिन पर मेगा फूड पार्क बन रहे हैं सिर्षा में एक नए जलुबचार सैंत्र का निर्मान हुआ है और सवर उर्जा केंद्र भी गुजरात में बन रहे हैं सिर्षा में बन रहे हैं मित्रो एक कॉंसिटेंसी में इतना सारा विकास कभी पर नहीं हुआ सुनिता दुगल हमेशा भारत सरकार के मंत्रियों के पास आपके सवालों को लेकर जगडा भी कर लेती है और घिडगिडा भी लेती है एक तालिस उनिता बेन के लिए बजा दीजे सभी लो मित्रो एहुडा जी हमेशा कॉंग्रेस की बात करते हैं मैं हुदा जी को पूछने आये हूँ हुदा माराज हिसाब लेकर हरियाना की जनता को दो कि आपके सासन में कॉंग्रेस के सासन में उपर नीचे दोनों आपकी स 2004 से 2014 तक हर्याना को डिवेलिशन और ग्रांटिन एड के कुल मिलाकर 40,000 करोड उपया दिया था कितला दिया था बैस जरा बोलो तो 40,000 करोड और नरेंद्र मोदीजी ने 40,000 करोड से बढ़ाकर एक लाग तीस जार करोड उपया देने का काम किया है एक लाग तीस जार करोड उपया और वो हमारा ही सब मांते हैं मित्रो हमने 1400 किलोमीटर नए नेस्नल हाइवे बनाए 17 नए राष्टिय राजमर्ग हर्याना में गोसित किये 20,000 करोड उपये से आर्थिक गलियारे की योजना बनाई 12,150 करोड की लागत से सबसे बड़े गुर्गुराम पलवल नू जिलो से गुजरने वाले एक्सप्रेस वे को बनाया 4,000 करोड की लागत से कुनली माने सर पलवल एक्सप्रेस वे का उद्गाटन हो चुका है और इसके साथ-साथ 11,000 करोड की लागत से खरखोदा में 10 लाक वहन की प्रती साल चमता रखने वाली मानूरती का विस्तारी करण कारेक्रम हुआ कई सारी संस्तायदी, कैंसर राष्ट्रिय कैंसर इंस्टिट, 710 बेड, 101 भुमी पर, श्री कुरुष्ण आयूस विश्विद्धाले, भारतिय सुचना प्रधोगी की संस्तान सोनेपत, एनाईडी हरियाना, डेर सारी संस्तायदी और मित्रो, 20 लाख किसानों को हर साल 6,000 रूपया मिल रहा है, जल जीवन मिसन, 30 लाख लोगों के घर में नल से जल पहुँचा है, आयूसमान भारत के लाबार्धी, 82 लाख है, साड़े साट लाख सोचाले बन चुके हैं, एक करोड तीस लाख लोगों को फ्री अप कोस्ट प्रतिविक्ती 5 किलो अनाज मिल रहा है, प्रधान मंत्री आवास योधना के टोटल 75 जार से ज्यादा घर बने हैं, और धेर सारे काम किये हैं, अन्त में मैं एक ही बात कहरना च साता हूं सिर्षा वालो, आप मुझे बताओ, एक कस्मीर जो है, वो हमारा है या नहीं है, जोर से बोलो भाई, कस्मीर हमारा है या नहीं है, दारा 370 हटनी चाहिए थी या नहीं हटनी चाहिए थी, अब तक किसी ने काम नहीं किया, मोदी जी को आपने 10 की 10 सिटे दे दी, फिर से प्रदान मंत्री बने, पांच मई 2019 को एक ही जटके से धारा 370 को मोदी जी ने समाप्त करकर हमेशा के लिए कस्मीर को हमारा कर दिया, और एक कॉंग्रेस वाले कहते थे, मत करिये, मत करिये, मैंने पुछा राहुल बाबा को क्यों न करे, तो कह कास्मीर में खून की नद्या बेह जाएगी, राहुल बाबा खून की नदी छोड़ो, किसी की कंकर चलाने की भी हिम्मत नहीं हुई है, इन नरेंद्र मोदी सरकार, माताओ भाईयो बेनो, हर्याना के आसिरवाद से, आपने दो-दो बार मोदी जी को प्रदान मंत्री बनाया है, दोजार चौब करकर जाता हूँ, कि फिर से एक बार, दस की दस सिटे, मोदी जी की जोली में डालिये, और देश को दुनिया में नंबर एक बनाने के लिए, दोजार चौबीस में मोदी जी को प्रदान मंत्री बनाये, मुझे बताओ, चौबीस में मोदी जी को प्रदान मंत्री बनाओगे क्या कि आ अरे जोड से जो़ो बनाओगे कि बादपस सरकार बनाओगे कि तीन सो से ज्यादा सिटों के साथ बनाओगे तो मेरे साथ दोनों हाथ उठाये कि ऐषब दोनों हाथ मुठी भीचये और प्रचंद आवाद से बोले बारत मता की बारत मता की वंदे वंदे आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार